नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड kamalnandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं kundli tv की खास पेशकश आपका राशिफल। तो चलिए मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार उपाय। प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे पंचांग से, उसके बाद आपको बताएंगे आज का विशेष उपाय। राशिफल के बीच में आपको बताएंगे जन्मदिन का विशेष उपाय और राशिफल के एंड में आपको बताएंगे आज का महा उपाय। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की आज के पंचांग के साथ में। आज बुधवार का दिन है, तारीख है 6 नवंबर 2019। कार्तिक शुक्ल दशमी पर चंद्रमा कुंभ राशि और शतभिषा नक्षत्र में रहेंगे। राहु काल रहेगा दोपहर को 12:05 से लेकर 1:26 तक। आज का शुभ अंक रहेगा 2, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ दिशा रहेगी उत्तर पश्चिम, रवि योग रहेगा सुबह 6:40 से लेकर रात को 2:20 तक। पंचक है आज दिन रात और विशेष क्या है, जगद्धात्री पूजन है। तो चलिए जानते हैं आज का विशेष उपाय क्या है। क्या करें आप, देवी दुर्गा के निमित्त घी का दीपक जलाकर ह्रीम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का जाप करें, हर क्षेत्र में आपको जीत मिलेगी। तो चलिए बात करते हैं राशि नंबर 1 मेष यानी कि aries की। मेष राशि वालों, किसी काम से शहर से बाहर आपको जाना पड़ सकता है, ऐसे योग बनते हैं। कार्य क्षेत्र में नुकसान होने के संकेत मिल रहे हैं, सावधान रहने की मैं आपको सलाह देता हूं। घर से निकलने से पहले इष्ट देव को याद करें और दायां पैर घर से बाहर निकालें। और एक छोटा सा उपाय जरूर करें, हरे नीले शेड के कपड़े पहने। बात करते हैं राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। आज कार्यक्षेत्र में कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है वृष राशि वालों। धन लाभ के योग बनते हैं, रोजगार के अवसर तलाश रहे लोगों की इच्छा भी पूरी हो सकती है। आज आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रह सकता है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, हरा पत्ता तकिए के नीचे रखकर सोएं। बात करते हैं राशि नंबर 3 मिथुन यानी कि जेमिनाई की। आज आप अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाने की पूरी कोशिश करेंगे मिथुन राशि वालों, तो इससे आपको फायदा भी होगा। आज कोई बड़ा काम करने से पहले घर में बुजुर्गों की राय जरूर ले लें। आज यात्रा की वजह से आप कुछ थकान भी महसूस कर सकते हैं। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, पूजा घर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं। बात करते हैं चौथी राशि कर्क यानी कि cancer की। आज आपके रुके हुए सभी काम पूरे होने के योग बन रहे हैं कर्क राशि वालों। कार्यक्षेत्र में तरक्की के योग भी हैं, संतान पक्ष भी मजबूत रहेगा। सामाजिक क्षेत्र में प्रतिष्ठा में इजाफा होगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन बेहतर रहेगा। छोटा सा उपाय जरूर करें, थोड़े से पिस्ता खा लीजिए।
बात करते हैं सिंह राशि यानी कि leo की। आज धन लाभ के योग हैं सिंह राशि वालों, विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं। धार्मिक कामों में रुचि बढ़ेगी। आज स्नान के बाद माँ दुर्गा का ध्यान करने से सभी रुके हुए काम आपके पूरे हो जाएंगे। एक छोटा सा उपाय करें, जेब में 5 रुपए का सिक्का रखें। बात करते हैं राशि नंबर 6 कन्या यानी कि virgo की। आज कारोबार में नुकसान हो सकता है कन्या राशि वालों, आपको सतर्क रहने की मैं सलाह देता हूं। किसी बात को लेकर परेशान भी रह सकते हैं, परिजनों से कहा सुनी हो सकती है। माँ दुर्गा का ध्यान करें और गाय को रोटी और गुड़ खिला दें, दिन अच्छा गुजरेगा आपका। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, मीठा पान खा लीजिए। तो अब समय है जन्मदिन के विशेष उपाय का। क्या करें आप? देवी दुर्गा पर जायफल चढ़ाकर पूजा घर में रखें, इससे मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। बात करते हैं तीसरी राशि, बात करते हैं सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। आज तुला राशि के जातकों का दिन बेहद अच्छा रह सकता है। किस्मत आपके साथ रह सकती है, हर क्षेत्र में तरक्की मिल सकती है। धन लाभ होने के भी बहुत सुंदर और प्रबल योग बनते हैं। आज किसी पुराने दोस्त से आपकी मुलाकात आपको बहुत खुशी दे सकती है। एक छोटा सा उपाय जरूर करूं, तकियों पर हरे प्रिंटेड खोल बिछाएं। बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि scorpio की। आज कारोबार के क्षेत्र से जुड़े लोगों को धन लाभ हो सकता है। परिवार के साथ कहीं घूमने का आप प्लान भी बना सकते हैं। किसी बात पर परिजनों से अनबन भी हो सकती है। आपका जीवन साथी आपकी किसी इच्छा को पूरा कर सकता है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, उत्तरमुखी होकर घर से निकलें। बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि sagittarius की। आज कार्यक्षेत्र में आपके काम की वजह से आपको तारीफ मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों को नई जिम्मेदारी से नवाजा जा सकता है। विदेश यात्रा के भी योग बनते हैं। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। माँ दुर्गा के ध्यान से लाभ होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, सूखा धनिया के दाने पानी में बहा दें। बात करते हैं 10वीं राशि मकर यानी कि capricorn की। आज आपका कोई मित्र आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है। कार्यक्षेत्र में भी आपके दुश्मन आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र, कोई साजिश रच सकते हैं, इसलिए आपको मैं सतर्क रहने की सलाह देता हूं। दोस्तों की बातों में आने की बजाय खुद पर यकीन करेंगे तो लाभ में रहेंगे। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, धार्मिक चित्र पर चढ़ी सुपारी पानी में बहा दें। बात करते हैं 11वीं राशि कुंभ यानी कि aquarius की। आज स्वास्थ्य का ध्यान रखें, बाहरी भोजन ना करें। परिजनों के साथ किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है, वाणी पर थोड़ा संयम बनाए रखें। आज भगवान गणेश पर दुर्वा चढ़ाएं, लाभ ही लाभ होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, हरे शेड के कपड़े पहनकर घर से निकलें।
बात करते हैं 12वीं राशि मीन यानी पाइसेस की। आज अगर किसी बिजनेस की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो आज से ही शुरू करें, सफलता आपके कदम चूमेगी। आज घर पर मेहमान आ सकते हैं जो खुशखबरी लेकर घर में दस्तक देंगे। धन लाभ होगा, स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, कांच के बर्तन का इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, अब समय आज के महा उपाय का। क्या करें आप? देवी जगद्धात्री पर मसूर चढ़ाकर पीपल के नीचे रख दें, जीवन में सुख और शांति आएगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी आपके राशिफल के साथ, आपके भविष्यफल के साथ। अगर आप किसी परेशानी में हैं, किसी समस्या में हैं, किसी ऐसी डिलेमा में जिससे आप उभर नहीं पा रहे हैं, तो जो आप वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें अपनी समस्या के साथ साथ अपनी बर्थ डिटेल्स और अपना कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर लिखें। हम लाइव सेशन पर आपसे सीधे रूबरू होंगे। और आपसे एक और बात कहना चाहूँगा कि kundli tv के यूट्यूब चैनल को और फेसबुक पेज को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अब अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड kamalnandlal को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।